नमस्कार मित्रों, आज हम आपको क्रिसमस की बहुत ही प्राचीन, पुरानी और बहुत ही रोचक कहानी सुनाने जा रहे हैं और क्रिसमस का महत्व भी बताएँगे। तो इस बार क्रिसमस सबके लिए शुभ लेकर आए, यही हमारी मनोकामना है। तो 2020 में क्रिसमस के लिए मेरी तरफ से आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ, हार्दिक बधाई। जानते हैं क्रिसमस के बारे में अन्य बातें। क्रिसमस के दिन ही ईसा मसीह ने जन्म लिया था, इसीलिए क्रिसमस को प्रभु ईसा मसीह के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। क्रिसमस का महत्व और कहानी ईसाई धर्म के लोगों के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। यह त्योहार बड़ी ही धूमधाम से पूरी दुनिया में मनाया जाता है। क्रिसमस के दिन सांता लोगों के घर आकर उन्हें गिफ्ट बांटते हैं। क्रिसमस के त्योहार को ईसा मसीह के जन्म उत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। माना जाता है कि जिस दिन भगवान के पुत्र ईसा मसीह ने धरती पर जन्म लिया था, उस दिन 25 दिसंबर का दिन था। इसीलिए यह त्योहार बड़ी धूमधाम से और खुशी के साथ विश्व भर में मनाया जाता है। क्रिसमस का महत्व हम सबके जीवन में बहुत अधिक है। क्रिसमस का त्योहार पूरी दुनिया में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन लोग, बड़े लोग अपने से छोटों को उपहार देते हैं। क्रिसमस के मौके पर लोग एक दूसरे के घर जाते हैं, उन्हें क्रिसमस की बधाइयाँ देते हैं। क्रिसमस सांता का त्योहार भी माना जाता है। माना जाता है कि इस दिन घर में सांता आते हैं और कई तरह के उपहार लोगों को बांटते हैं। इस दिन एक बड़े से क्रिसमस ट्री को भी सजाया जाता है। बाइबल के अनुसार ईश्वर के पुत्र यीशु मसीह का जन्म इस दिन मनाया जाता है। तो इस क्रिसमस की कहानी इस प्रकार है जो बहुत ही रोचक है और सबसे प्राचीन है। बाइबल के अनुसार एक बार ईश्वर ने अपने दूत गैब्रियल मैरी नाम की एक युवती के पास भेजा। गैब्रियल ने मैरी से कहा कि तुम्हें ईश्वर के पुत्र को जन्म देना है। इतना सुनते ही मैरी चौंक गई क्योंकि वह कंवारी थी। इसलिए उसने गैब्रियल से पूछा कि यह किस प्रकार संभव हो सकता है। तो गैब्रियल ने कहा कि ईश्वर सब ठीक करेंगे। कुछ समय बाद मैरी की शादी जोसेफ नाम के एक युवक से हो गई। इसके बाद एक बार फिर से गैब्रियल जोसेफ के सपने में आए और उसने कहा, जल्दी ही मैरी गर्भवती हो जाएगी और तुम्हें उसका खास ख्याल रखना होगा, क्योंकि उसके होने वाली संतान कोई और नहीं बल्कि स्वयं प्रभु यीशु हैं।
जोसेफ और मैरी नाजरियत में रहा करते थे, जो इस समय इज़राइल का एक भाग है। इज़राइल रोमन साम्राज्य का ही हिस्सा हुआ करता था। एक बार जोसेफ और मैरी बेथलेहम, जो कि अब फिलिस्तान में है, वहाँ पर गए। वहाँ पर उस समय कई लोग और भी आए हुए थे, जिसकी वजह से वहाँ पर सभी धर्मशालाएँ, शरणालय भरे हुए थे, जिससे जोसेफ और मैरी को अपने लिए शरण नहीं मिल पा रही थी। जगह न मिलने के कारण वह दोनों एक अस्तबल में ही रुक गए, जहाँ मैरी ने आधी रात के समय प्रभु यीशु को जन्म दिया था। तो उस दिन 25 दिसंबर का दिन था, इसीलिए 25 दिसंबर को ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में विश्व भर में मनाया जाता है। अगर मित्रों, आपको ईसा मसीह के जन्म से संबंधित यह जानकारी और कहानी अच्छी लगी
तो कमेंट बॉक्स में हैप्पी क्रिसमस अवश्य लिखें।